देश की आजादी से लेकर आज तक देश को मजबूत बना रहा है इस बात ये कभी देश के सबसे बड़े रेल रोड ब्रिज गोगी बील का आधार है तो कभी दुनिया की सबसे लंबी रोड टनल की मजबूती में भागिदार है ये कभी रोड बदल दुनिया की सबसे उची प्रतिमा में ढल जाता है तो कभी आखों में सपने सजाता है रोड चाहे कितने भी हो इसके पर इसके कान कान में सिर्फ भारत है और जब बात इस पात की हो तो भारत के पहले पब्लिक सेक्टर स्टील प्लांट राउर केला स्टील प्लांट यानि आरेसपी की बात कैसे ना हो तो आईए जानते हैं आरेसपी के बारे में राउरकेला स्टील प्लांट इसपाती इरादों संग आत्म निर्भर भारत की हो सेल यानि स्टील अथॉरिटी ओफ इंडिया लिमिटिट का ये अत्याधुनिक प्लांट ओडिसा के सबसे बड़े उद्योगों में से एक है सेल जो कि तब से लेकर अपत, पिन से लेकर पाइप, बरतन से लेकर जहाज, पटरी से लेकर टैंक, स्पेस शिप से लेकर गगन चुमबी इमारतों और ब्रिच, हर जगए अपनी छाप छोड़ चुका है वो आज RSP और अन्य प्लांट के साथ प्रधान मंत्री जी के आत्म निर्भर भारत के विजन को साकार करने के दिशा में तेजी से अपने कदम बढ़ा रहा है अब एक नई प्राण शक्ति, नई संकल्प सक्ति उसे लेकर के हमें आगे बढ़ना है हम भारत को आत्म निर्भर भारत बना सकते हैं हम भारत को आत्म निर्भर बना कर रहेंगे वैसे तो सेल के इस प्लांट ने कई कीरतिमान रचे हैं पर आज जब सारी दुनिया कोरोना महमारी से जूज रही है तब ये प्लांट इस पाती इरादों, दूरदर्शी नेत्रित्व और कर्मचारियों के बुलंद होसलों से एक नया इतिहास रच रहा है अत्याधुनिक तकनीक से लैस RSP के स्टील बनाने की पूरी प्रोसेस में एक महत्वपूर्ण अंश है ऑक्सिजन ब्लोइंग जो कि लिक्विड आइरन को स्टील में परिवर्तित करने में मुख्य भूमी का निभाता है जितने जाधा ब्लोज होते हैं उतनी ही अधिक मात्रा में स्टील बनता है RSP ने 2 जुलाई को स्टील मेल्टिंग शॉप दो में पहले के 30 से 32 ब्लोज एवरिज के मुकाबले सिंगल कनवर्टर से 48 ब्लोज का आंकड़ा चूकर एक नया राष्ट्रिय कीरतिमान बनाया है ये कीरतिमान है अभूत पूर्व संभावनाओं का मेक इन इंडिया के तहट कम लागत में बहतर क्वालिटी के इसपात उतपाधन का नई उम्मीदों के स्रिजन का और उडिशा के ओध्यों की काया पलट का तो चलिए सेल के राउरकेला स्टील प्लांट के साथ कदम बढ़ाते हैं आत्म निर्भर भारत की ओर राउरकेला स्टील प्लांट इसपाती इरादों संग आत्म निर्भर भारत की ओर